नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel SKM study के इस लेटेस्ट वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो प्यारे बच्चों, आपके भारी कमेंट के बाद मैं क्लास टेंथ या क्लास ट्वेल्थ दोनों का Model Paper और पूरा सल्यूशन आपके साथ लेकर प्रस्तुत हुए हैं। तो यूपी बोर्ड का जो नया पैटर्न है 20 बहुविकल्पी प्रश्नों का उत्तर आपको इसमें दिया जाएगा और सारे पेपर्स को सॉल्व किया जाएगा। खास बात यह है कि आपके यूपी बोर्ड की कॉपी में ही इसे सॉल्व किया जाएगा। ठीक है, तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आप नए हैं तो इस चैनल से जुड़े, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यूपी बोर्ड का एक इकलौता चैनल दोस्तों ऐसा है कि इसी चैनल पे आपको Model Papers का सल्यूशन, पूरा का पूरा सल्यूशन, चाहे वो आर्ट के हो, चाहे वो साइंस के हो, चाहे वो टेंथ के हो, चाहे वो ट्वेल्थ के हो, और सभी का सल्यूशन आपके यूपी बोर्ड में ही मिलेगा, कॉपी में, यूपी बोर्ड की कॉपी में। जी हाँ, ये देख रहे हैं संस्कृत के पेपर्स का सल्यूशन किया गया है आपके यूपी बोर्ड की कॉपी में। पिछले वीडियो में मैंने हिंदी पेपर्स का सल्यूशन किया था। ये देखिए पूरे हिंदी पेपर्स का सल्यूशन इस तरीके से आपको यूपी बोर्ड में कॉपी मिलेगी। और ये जो पेपर है ना, पेपर आपके यूपी बोर्ड का पेपर है, जो कि यूपी एमएसपी के वेबसाइट पर, यूपी बोर्ड के वेबसाइट पर अपलोड किया गया है यूपी बोर्ड द्वारा। तो उसको मैंने निकाला और यहाँ पर सॉल्व किया। और आप जानते हैं जो यूपी बोर्ड द्वारा Model Paper सॉल्व होता है उसके लगभग 40 से 45 क्वेश्चन श्योर फंस जाते हैं वही का वही। ठीक, देखिए 20 बहुविकल्पी प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर दिए गए थे और मैंने पिछले वीडियो में अपलोड किया था। तो जो बच्चे अभी नहीं देखे हैं वो जाके इस पूरे पेपर्स का सलूशन देख लीजिए। ठीक है, और पूरा तैयार कर लेना, क्योंकि 40 से 45 परसेंट क्वेश्चन का आंसर आपके यूपी बोर्ड की वेबसाइट से जो Model Paper अपलोड होता है उसी से आता है। ठीक, और जो प्रीवियस ईयर पेपर है 2022 की, ये देख रहे हैं ना, टेंथ का है, तो इसका भी अगर सल्यूशन आपको चाहिए तो हमारे इस चैनल से जुड़े, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में इसे शेयर करें। ठीक है, ये संस्कृत का है, अंग्रेजी का भी है, ठीक है, चित्रकला, इस तरीके से विज्ञान का भी है। सारे पेपर्स का सल्यूशन आपको इस चैनल पर मिलेंगे। ठीक है, इस चैनल से सभी बच्चे जुड़ जाएं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो भी प्रॉब्लम है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है दोस्तों, देख रहे हैं ना, ये सारा पेपर्स मैथ्स के हो गए, साइंस के हो गए, ये सारा पेपर्स यहाँ पे लिखा है। चलिए अब सॉल्व करते हैं संस्कृत के पेपर का। सबसे पहले आपको जब कॉपी मिलेगी तो उसे किस तरीके से भरेंगे आप, ठीक है, तो इसे हम लोग भर लेते हैं। देखिए यहाँ पर आपको छः अंक भरना पड़ेगा, एक दो तीन चार पाँच छः। चलिए हम लोग भी भर लेते हैं।
तो प्यारे बच्चों, आप देख रहे हैं क्लास ट्वेल्थ ये टेंथ में जब आप एडमिट कार्ड आपको मिलेगा तो उसमें 10 अंक का रोल नंबर लिखा होगा। अब ये रोल नंबर 10 अंकों का कैसे, देखिए ये 2022 का है, ऐसे ही 2023 में आपको एडमिट कार्ड मिलेगा, सेम पेपर ऐसे ही होगा, बस यहाँ पे 2023 लिखा होगा। ठीक है, आपको रोल नंबर 10 ही अंक का मिलेगा एडमिट कार्ड में। अब उसको कैसे भरना है, सावधानियाँ क्या-क्या करनी है, तो देखो प्यारे बच्चों, सबसे पहले आपको रोल नंबर मिलेंगे 10 अंक के। जैसे मान लो यही रोल नंबर है हमारा, तो इसी रोल नंबर को हमें भरना है। तो एक पहले अंकों में यहाँ भरना है, शब्दों में यहाँ भरना है, फिर विषय डालना है, फिर प्रश्न पत्र, फिर अंकित संकेतांक, परीक्षा का दिन, परीक्षा तिथि पाली, फिर केंद्र का नाम। तो सबसे पहले अंकों में रोल नंबर भरेंगे, एक हो गया, दो दो एक पाँच चार पाँच छः सात पाँच, फिर मिलाइए कितने अंक हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। उसके बाद एक बार और मिला लीजिए अपने एडमिट कार्ड से रोल नंबर। फिर शब्दों में लिखिए, शब्दों में भी गलत नहीं होना चाहिए। यहाँ एक है तो यहाँ हिंदी में लिखो एक, फिर यहाँ दो, फिर दो, फिर एक, फिर पाँच, फिर चार, फिर पाँच, फिर छः, फिर सात, फिर पाँच। ठीक है, इस तरीके से दो बार देखिए, दो से तीन बार इसे मिलाना, क्योंकि रोल नंबर आपका गलत हो गया तो कॉपी नहीं जांची जाएगी, याद रखना दोस्तों। एक दो दो एक पाँच चार, फिर पाँच छः सात पाँच, फिर ऐसे आपको शब्दों मिला लेना। फिर आपको विषय लिखना है। विषय आप मान लेते हैं संस्कृत का पेपर हम सॉल्व कर रहे हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे संस्कृत विषय। फिर आपको प्रश्न पत्र जानते हैं, एक ही प्रश्न पत्र होता है, तो यहाँ लिखेंगे केवल प्रश्न पत्र, केवल प्रश्न पत्र, ठीक, प्रश्न पत्र। उसके बाद प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक। प्यारे बच्चों, यहाँ पे प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक है, तो संस्कृत का पेपर लेते हैं हम लोग। ये यहाँ पे संस्कृत का पेपर ये है, तो संस्कृत के पेपर का संकेतांक यही होता है, ये वाला नहीं होता है, ये नहीं मत इसे लिखना, ठीक है, ये सीरियल नंबर है। तो यहाँ पे प्रश्न पत्र के अंकित संकेतांक आठ सौ अट्ठारह ए यू, यहाँ पर लिखेंगे आठ सौ अट्ठारह A U, ठीक। अब परीक्षा का दिन मान लेंगे, परीक्षा का दिन सोमवार पड़ेगा दोस्तों, यहाँ सोमवार लिखेंगे। फिर परीक्षा तिथि, परीक्षा तिथि मान लेते हैं हमारी परीक्षा 15 मार्च से स्टार्ट होगी, 15/3/2023 से, और जानते हैं क्लास टेंथ की परीक्षा प्रथम पाली में होगी। केंद्र का नाम, केंद्र का नाम जो है सर्वोदय शिक्षा सदन इंटर कॉलेज, यहाँ लिखेंगे सर्वोदय शिक्षा सदन। जिस केंद्र में आप परीक्षा दे रहे हैं उसी केंद्र का नाम लिखेंगे, शिक्षा सदन इंटर कॉलेज, ठीक है। तो यहाँ पे जिसमें आप पेपर दे रहे हैं उसी का नाम लिखेंगे। इस तरीके से आपकी कॉपी भरी जाएगी और कहीं पे आपको कुछ नहीं लिखना है, बस इतना एक से लेकर छः अंक तक लिखना है। तो ये हो गया। अब चलते हैं इस पेपर्स का सल्यूशन करते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम लोग बहुविकल्पी प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। 20 बहुविकल्पी प्रश्न के 20 अंक आपको मिलेंगे। अगर ये सही हो जाते हैं तो 20 यहाँ से कटने वाले नहीं हैं, क्योंकि ये आपको जो भी आंसर देना करेक्ट देना दोस्तों, क्योंकि ये जो 20 अंक है आपको एक अंक सीट मिलेगा, ठीक है, और उसमें आपको ये सारी चीज़ें भरनी पड़ेगी। गोला, एक गोले एक प्रश्न के चार गोले होंगे और जो सही होगा उसी गोला को भर देना है। और याद रखना डार्ट पेन का यूज करेंगे, जेल पेन का बिल्कुल भी यूज नहीं करेंगे आंसर शीट में। जो एक से लेकर बीस तक बहुविकल्पी प्रश्न आएंगे उसकी एक अलग कॉपी मिलेगी, छोटी सी होगी, और ये बोर्ड कॉपी आपकी अलग मिलेगी। चलिए हम लोग सबसे पहले बीस बहुविकल्पी प्रश्न को सॉल्व कर लेते हैं। हालांकि हमारे पास वो कॉपी नहीं है छोटी वाली, ठीक, आपको बोर्ड एग्जाम में ही मिलेगी, किसी दिन Model Paper आपको उसका दिखाएंगे। तो देखिए वस्तुनिष्ठ उत्तर गद्यांश का शीर्ष जो है ये उक्त गद्यांश का शीर्षक है आदि शंकराचार्य हैं, ठीक। तो पहले का ख नंबर सही है। दूसरे की बात करें दोस्तों, शंकर कस्मिन प्रदेश जन्म लेभे, तो ये केरल प्रदेश में जन्म लेभे, ठीक है। गुरु नानकस्य पितुः नाम किम, तो गुरु नानक के पिता का क्या नाम था, इन्होंने कहा है कालू मेहता, ठीक है। क्या नाम था? कालू मेहता। वृक्षाः कः सलिलपानम कुर्वन्ति, तो क्या है? पादय है, पादई है, ठीक है।
पृथिव्यामम कति रत्नानि सन्ति, तो पंचम, पंच इसे बोलेंगे। ठीक है, अभिवादनशीलस्य डॉट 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 वृक्षोपसेनीय विनः श्लोक पंक्ति पूर्ण करे, तो इसे यहाँ पे जो रिक्त स्थान है यहाँ नित्यम भरा जाएगा। अगला है दोस्तों, कर्मण्येवाधिकारस्ते माँ फलेषु कदाचन सूक्ति डॉट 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 पाठ से उत्कित है, तो याद रखना गीता स्मृतम से उत्कित है दोस्तों। किससे है? गीता स्मृतम से। ठीक है, अगला है किम नाटकम दृष्ट्वा गांधिनः हृदयम परिवर्तितम, तो ये है स्वप्रवास सवदंतम। ठीक है, अगला है नागानंदस्य नाटकस्य रचयिता अस्ति, इसके रचयिता कौन है? तो यहाँ पर है हर्षवर्धन। ठीक है, सन्मित्रणक्षणिमिदं प्रवदन्ति संतः कः अकथयत, तो ये है जसविंदर। कौन है दोस्तों? जसविंदर हैं। अगला है इक प्रत्याहार के वर्ण हैं, इक प्रत्याहार के वर्ण क्या है? ई उ री री हैं। क्या है? ई उ री री। त का उच्चारण स्थान क्या है? त का उच्चारण स्थान दंत होता है। क्या होता है दोस्तों? दंत। अगला है हरिवंदे में संधि है, हरिवंदे में कौन संधि है? अनुस्वार संधि है। अगला दोस्तों नमस्ते का संधि विच्छेद, नमस्ते का नमः धन ते। ठीक है, अगला है राज्ञा पद किम विभक्ति एवं वचनम का रूप है, किसका है दोस्तों? इसको दिखा देते हैं आपको। ये है तृतीय विभक्ति एक वचन। ठीक है, फिर देखिए आगे अगला प्रश्न है वारी पद की षष्ठी एक वचन का रूप है। ठीक है, षष्ठी एक वचन का रूप, तो एक वचन का रूप क्या है? वारिणे है। ओके, अगला है नमामि रूप है, नमामि रूप लट लकार उत्तम पुरुष एक वचन। भयेयु रूप किम लकार का है? विधि लिंग। ठीक है, प्रतिदिनम में समास कौन है? अव्ययी भाव समास है दोस्तों। त्रिभुवन का समास विग्रह त्रयाणाम समाहारम भुवनान, ये है समास। अब देखिए हम लोग अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे दोस्तों। बड़े प्रश्न, ये तो बहुविकल्पी प्रश्न हो गया। अब आ जाते हैं खंड वर्णात्मक प्रश्न में। तो वर्णात्मक प्रश्न उपखंड ख, ठीक है, पहले का देखो क मैंने सॉल्व किया है, अब आपको इसका उत्तर दिखा देते हैं।
इसके उत्तर आपको दिखाते हैं। आपको इस कॉपी में पहले से 20 तक यानी नहीं लिखना है, ठीक। आपको खंड ख से स्टार्ट करने हैं, बस उपखंड ब से, ठीक है। देखिए तो सभी बच्चे स्क्रीनशॉट जरूर लेंगे इसका, क्योंकि यहाँ पे एक का क निम्नलिखित गद्यांश में से किसी एक गद्यांश का हिंदी में अनुवाद, तो यहाँ पे देखिए हिंदी में अनुवाद किया गया, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं प्यारे बच्चों। जो भी कम आपकी प्रॉब्लम होगी वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको चाहिए का आपकी प्रॉब्लम क्या है, ठीक है। कुछ भाग यहाँ पे एक का क का यहाँ भी है। अब दो के क में आ जाते हैं, ठीक है। देखिए दो का क क्या है, दो का क देखो इसमें से एक ही करना है, चाहे क करो चाहे ख, तो मैंने क किया है, ठीक। इसको ध्यान से समझ लेना। अब देखिए दूसरे पाठों में किसी एक पाठ का सारांश हिंदी में लिखिए, तो यहाँ पे तीन है, कवि गुरु कालिदास है, विश्व कवि रविंद्र रविंद्र है, मदन मोहन मालवीय है। तो तीन में से एक ही करना है, तो मैंने कवि गुरु कालिदास का सारांश लिखा है, यहाँ पे आप देख लीजिए। दूसरे का क, ठीक है, यहाँ पे ये सारांश लिखा हुआ है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और क्वेश्चन याद कर लीजिए। ये सारे क्वेश्चन आप कर लीजिए, क्योंकि 40 से 45 परसेंट क्वेश्चन ये यूपी एमएसपी से निकाला गया, यूपी बोर्ड का Model Paper है 2023 का, ठीक है दोस्तों, इसी से आएगा इस बार, याद रखना ये 2023 का है। अब देखिए आगे, अब तीसरे प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। तो तीसरा प्रश्न है हमारा, तीसरे का क, यहाँ पे भासम पश्यन्ति यद्येनम तब गुह्य मुनः वचः शिरः पश्यामि भासस्य न गात्रीमितः शोभ्यवृत, ठीक है। तो यहाँ पर तीन का क का उत्तर है ये। और फिर चार के क में आ जाते हैं। अब चार के क, मूढ़ैः पाषाण खंडेषु रत्न संज्ञा विधीयते, तो यहाँ पे चार के क का उत्तर ये दिया गया है। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब पांच नंबर में चलेंगे, पांच के क में, पांच के क में देखो हर प्रश्न में तीन दिया है, एक ही करना है। संस्कृत बहुत आराम आरामदायक है, थोड़ा सा भी अब बच्चे हमारे इस वीडियो को देख लें। हर वीडियो का अभी हम संस्कृत के ढेर सारे मॉडल्स पेपर सॉल्व करेंगे, तो सभी बच्चे इस चैनल से ज़रूर जुड़ें, क्योंकि इसी चैनल पे आपके मॉडल पेपर्स का सोल्यूशन किया जा रहा है। हम केवल एक दो प्रश्न लेके आके आपका समय बर्बाद नहीं करना चाहते, हम काम की बात करते हैं। तो निम्नलिखित में से किसी एक का श्लोक अर्थ में लिखिए। तो यहाँ पे देखिए पांचवें का क किया गया है, इसका उत्तर यहाँ पे दिया गया है, आप देख सकते हैं ये पांचवें का क। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। छः नंबर प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से किसी एक पात्र का चरित्र चित्रण हिंदी में कीजिए। तो यहाँ पे महात्मन स्मरणानि पाठ के आधार पर महात्मा गांधी का सचित चित्रण मतलब चरित्र चित्रण किया गया है, सचित्र नहीं, चित्र नहीं बनाना है। तो यहाँ पे छह का क, ये कुछ भाग यहाँ है और कुछ भाग आपको इस तरफ मिलेगा, ठीक, ये है। बहुत ही अच्छा सॉल्यूशन किया गया है, आप देख सकते हैं। फिर आ जाते हैं हम छः का क, छः के पहले में देख रहे हैं, ठीक, यहाँ पे छः का, हम्म, छः का हो गया। अब सात की ओर बढ़ेंगे तो सात में यहाँ पे ये लिखा गया है, सारे प्रश्नों का उत्तर दिया गया दोस्तों। बाकी कुछ प्रश्न आपको करने हैं या आपके लिए छोड़ रहे हैं, ठीक है। हमने तो सब दिया, देखो इधर भी दिया है उत्तर, लेकिन आपको करना है क्योंकि हम ये जानना चाहते हैं कि आप क्या पढ़ते हो, ठीक है। आप जो भी सीरीज उसी सीरीज से सॉल्व करिए, ठीक। अगले वीडियो में आपको फिर से इसका सोल्यूशन दिखाएंगे, ठीक। तो यहाँ पर देखिए हमने यहाँ तक सॉल्व किया। अब आपको ये करना है सात के क ख में, इसका सॉल्यूशन करके कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। फिर आठ के ख में आपको ये करना है, ठीक। उसके बाद स्क्रीनशॉट सभी बच्चे ले लें इस पेपर का। Pdf पाना चाहते हैं तो SKM study Telegram पर जाइए, वहाँ पे आपको Pdf मिल जाएगा। फिर आपको तीन वाक्यों में संस्कृत का अनुवाद, देखो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, पाँच दिया है, तीन करना है। फिर आपको दस नंबर में एक पर निबंध लिखना है, चाहे जिस पर पर्यावरण पर कोई भी संस्कृत में निबंध लिखना है, ठीक है। फिर आपको यहाँ पर ये लिखना है, निम्नलिखित पदों में से किसी एक पदों का संस्कृत वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो यहाँ पे पाँच दे एक आप प्रयोग कर सकते हैं, ठीक। अब जो भी प्रॉब्लम होगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों आशा करते हैं वीडियो जरूर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।